आज हम यह यलो कलर का स्टा बनाना सीखेंगे इसके लिए मैंने 21 फंदे लिए हैं पहले तीन फंदे वाइट फिर एक यलो तेरा वाइट तेरा वाइट बनाने के बाद एक यलो और लास्ट के तीन वाइट यह हमारी फर्स्ट रो सेकेंड रो तीन वाइट दो यलो ग्यारा वाइट ग्यारा वाइट बनाने के बाद यह हमने ग्यारा वाइट बना लिये फिर दो यलो प्लास्ट के तीन वाइट थर्ड रो चार वाइट चार वाइट के बाद दो यलो नौ वाइट यहां तक वाइट बना लिये हैं दो यलो दो यलो के बार लास्ट के चार वाइट यह थर्ड रो कम्प्लीट हो गया फोर्थ रो चार वाइट तीन यलो साथ वाइट साथ वाइट बनाने के बार अब हम यहां पर भी तीन यलो और लास्ट के चार वाइट यह फोर्थ रो भी कम्प्लीट हो गया फिफ्थ रो चार वाइट चार यलो पाँच वाइट चार यलो और लास्ट के चार वाइट सिछ तो पाँच वाइट चार यलो तीन वाइट चार यलो और लास्ट के पाँच वाइट पाँच यलो एक वाइट पाँच यलो और लास्ट के पाँच वाइट एक दो पाँच वाइट यलो और लास्ट के चार यलो और लास्ट के चार यलो और लास्ट बनाने के बार 11 हम येलो कलर से बनाएंगे फिर पांच वाइट नाइन रो पांच वाइट ग्यारा येलो इसमें भी सेम पहले की तरह रो रिपीटोगी दो रो बिलकुल सेम बनेगी फिर लास्ट के पांच वाइट नेक्स्ट छे वाइट नौ येलो येलो ये हमारी टेंथ रो है छे वाइट नौ येलो और लास्ट के छे वाइट 11 रो छे वाइट 9 येलो और छे वाइट नेक्स्ट रो भी हमारी सेम रिपीटोगी ये तीन रो भी बिलकुल सेम बनेगी छे वाइट 9 येलो 9 येलो छे वाइट 12 रो भी कम्प्लीट होगी है 13 रो अब यहां पर हम पांच वाइट बनेंगे 11 येलो 11 येलो बनाने के बार लास्ट के पांच भी हम वाइट बनेंगे रो फॉरटींग चार वाइट 14 येलो 3 येलो बनाने के बार लास्ट के चार वाइट रो फुर्टीं तीन वाइट 15 येलो पंद्रा यल्लो बनाने के बाद लास्ट के दी वाइट 16th रू दो वाइट 17 यल्लो फिर दो वाइट लास्ट के नेक्स्ट रू एक वाइट 19 फंदे यल्लो 19 यल्लो बनाएंगे फिर एक लास्ट का वाइट यह हमारी 17 रू भी कम्प्लीट हो गिया अब 18 रू में पूरे की पूरे रू हमारी यल्लो ही बनेगी इसमें कोई भी फंदा वाइट नी बनेगा अब हम 19 रू में पहुंचके है इसमें हम आठ वंदे अब हम वाइट बुनेंगे आठ हमने वाइट बुन लिए हैं पांच यल्लो पांच यल्लो नेक्स्ट रोम में भी आठ वाइट, पांच येलो, और आठ वाइट, आठ येलो, पांच वाइट, आठ येलो, अब हम बाइस में रोम में आगे हैं, यहां पर हम नौ वाइट गुनेंगे, तीन येलो, फिर नौ वाइट, इसी तरह से हमारी ये रोम में ईट ओगी हैं, नेक्स डोम, फूझ में भी नौ वाइट, तीन येलो, और नौ वाइट, ये रोम भी सेम रिपीट होगी 24 रोवी सेम है 9 वाइट 3 यलो 9 वाइट 3 यलो और लास्ट के 9 वाइट 25 रोवी हमारी सेम यही बनेगी ये 4 रो हमारी सेम बनेगी 9 वाइट 3 यलो और फिर 9 वाइट 26 रोव अभी यहां पर 10 वाइट 8 यलो और 10 वाइट 27 रोव इसमें 10 यलो 3 रोजी तरह से सेम रिपीट होगी इसमें भी 10 यलो 27 वी रो है 10 वाइट यलो 10 वाइट 28 वी रो में भी 10 वाइट 1 यलो और 10 वाइट और यह हमारा डिजाइन भी कम्प्लीट हो गया है और कम्प्लीट होने के पाद यह इस तरह से दिखाई देता है आप इसको किसी में भी यूज कर सकते हैं 5-13 वाइट